Hello friends, this is Imanchi and welcome to Let's Learn इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे Yuri Bronfenbrenner का Ecological System Theory या Ecological Model भी इसे कहा जाता है Various exam में ये थेरी पूछी जाती है Socialization का part है ये थेरी तो 4.1 इसको इस चैप्टर को कहा गया है इसके बाद Socialization की दो और थेरी इसको हम डिसकस करेंगे जो है GH Mead का सिध्धान्त और CH Koolay का सिध्धान्त तो पहले इस थेरी को समझेंगे ये बहुत important है अगर आपको इस वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को like करें, आगे share करें और चैनल को subscribe भी कर लें अगर पहली बार देख रहे हैं ये बात को analyze करने में कि कैसे एक व्यक्ति का environment environment के systems अलग अलग जो layers है environment में वो प्रभावित करती है उस व्यक्ति को और उसके development को throughout life तो start करेंगे ये जो levels है environment के उनको हम समझेंगे इसमें brown friend banner ने रखा है बच्चे को center में मतलब child center में हैं उसके बाद बाकी के systems हैं जो five systems हैं जो उसको throughout life impact डालते रहेंगे अगर हम first बात करें तो ये है micro system जो immediate environment है एक बच्चे के peers हैं उसके parents मतलब की उसके siblings हैं ये सब आ जाते हैं फिर meso system आता है then exo system फिर macro और trono तो इन पांचों को अच्छे से समझेंगे ताकि आप proper notes के साथ इनकी understanding बना सकें अगर हम बात करें तो इस theory को कहा जाता है theory of individual and social development कैसे एक व्यक्ति और समाज आपस में interact करते हैं तो इन factors को हम समझेंगे और अगर हम बात करें तो पहला जो level है वो है micro system micro system से आप समझ सते हैं micro मतलब सबसे जोटा तो एक व्यक्ति के just बात जो वो बच्चा है center में उसके just आगे जो है जो उससे direct immediate environment में है उसको हम micro system कहते हैं जैसे उस बच्चे के जो relationship है एक organization के साथ अपने parents के साथ siblings के साथ family के साथ teachers के साथ ये सब क्या है micro system में आते हैं अगर family ने जो है उसको सही से एक अच्छा environment नहीं दिया एक अच्छा treatment नहीं दिया तो उसका negative point of view बनेगा teachers को लेकर के भी बाकी others को लेकर के भी तो ये जो direct environment है उसका जो interaction है वो आएगा micro system में और ये पूरी throughout life उस बच्चे के effect डालेगा उसकी growth पर तो ये positive हो encouragement मिले इस level पर ये जरूरी है family से बाकी के जितने भी friend circle है सब कुछ है सब positive रहे तो जादा बेतर होगा आगे बढ़ते हैं second meso system meso system basically जो micro system है और व्यक्ती है उसका जो environment है जो interaction है बच्चे के immediate system का उसको हम meso system कहते हैं जैसे जो parents है उनका interaction school के साथ parents का मतलब family का interaction peer group के साथ तो ये जो दोनों का interaction है micro system में जो लोग है उनका आपस में जो interaction है उसको हम meso system कहते हैं तो इसको आप ध्यान में रखें जैसे family और teachers का interaction तो relationship है बच्चे का peer group के साथ और family के साथ उन दोनों का interaction तो जब भी immediate जो system है उनका जो interaction है आपस में उसको हम meso system कहते हैं next पर बढ़ते हैं next है exo system exo system मतलब की ऐसा impact जो indirect है बच्चे पर अगर हम बात करें तो exo system is a setting where children do not play an active role बच्चा यहाँ पर active role play नहीं करता लेकिन यह जो system है उसको बहुत सारे context में impact डालता है मतलब अगर हम बात करें हैं हापर तो जो बच्चे की parents है उनका जो work place है बच्चे की parents जो है अगर उनको मान लीज़ा अच्छी salary मिलती है तो उस पर बच्चे पर भी प्रभाव डालेगा जो extended family members है जो दूर के रिष्टेदार है neighborhood है school board है मतलब school board अगर आप समझे तो जो curriculum makers है अब वो curriculum makers बच्चे की तो direct contact में नहीं है लेकिन उस बच्चे पर उन curriculum makers ने जो curriculum बनाया है उसका प्रभाव पड़ेगा school board में जो community में जो सरदस्ष है हैं वो direct बच्चे के contact में नहीं है लेकिन फिर भी उनका प्रभाव पड़ेगा उनके decision का प्रभाव पड़ेगा जो mass media है उसका प्रभाव पड़ेगा बच्चे पर तो यह सारी चीज़े हैं जिनको आप ध्यान में रखें आगे अगर हम बात करें तो यही हमने देखा कि directly associate ना करेगा बच्चा लेकिन फिर भी उस पर influence पड़ेगा इन organizations का इन institutions का next है macro system macro मतलब बड़ा रूप अगर हम बात करें तो यह describe करता है कि कैसे एक व्रक्ती एक individual अपने culture में रहता है अगर हम बात करें तो आपकी socio-economic status क्या है मतलब अगर आप अच्छे और अच्छे economic status वाले परिवार में पैदा हुए है तो हो सकता है आपके लिए बहुत सारी चीज़ें आसान हो आपका जो परीदृष्टी है वो अलग हो लेकिन जो बच्चा लो economic status में पैदा हुआ है उसकी जो struggles है वो different होंगी तो जो आपका family status है economic वो यहाँ पर आएगा या वो यहाँ पर impact करती है आपकी values आपकी identity वहीं से form होती है इसके बारे में एक important चीज़ यह है कि macro system may evolve over time as each successive generation may change the macro system and lead to development in a unique fashion तो बिल्कुल जो macro system है वो time के साथ change हो सकता है क्योंकि मान लिजे एक व्यक्ति एक बच्चा गरीब परिवार में पैदा होता है और उसने बहुत महनत की वो जो system है वो अपना social economic status बदल सकता है तो आगे आने वाली जो generation होगी उसके लिए वो चीज़ बदल चुकी होगी तो macro system को time के साथ develop किया जा सकता है आगे बढ़ते हैं 5th है chrono system जो की last है chrono मतलब समय से संबन्दित है chrono system मतलब कि आपके time पर क्या technology, क्या inventions हुई वो आपको impact डालेंगी समझ लेते हैं इसको chrono system refers to the changes or transitions that happen over the course of one's lifetime आपकी throughout lifetime आप पर कैसा प्रभाव पड़ा किसी चीज़ का, किसी एक incident का वो आता है chrono system में मतलब कि जो single parent है अगर बच्चे के सामने divorce हो जाता है उसके parents का तो उसकी life पर वो चीज़ हमेशा के लिए impact डालेगी अगर हम बात करें तो ये include करती है socio और historical circumstances को भी तो जो पूरे life के throughout परिवर्टन है वो इसमें आते हैं ये कुछ five levels थे अगर हम इनको revise करना चाहें फटाफट से तो first है आपका micro system जो एक individual को direct impact डालता है ये बीच में एक individual है और इसकी just बाद है micro system मादब उसकी family, उसके friends, उसका school फिर आजाता है meso system meso system में basically जो relationship है micro system के बीच में वो meso system में आता है मान लिजे, दो family और friends के बीच में जो interaction है, family और school के बीच में जो interaction है, वो बच्चे पर फर्क डालेगा तो ये meso system हुआ exo system जो indirect influence है people, मादब लोगों का और जो उसका environment है जैसे कि school का board हो सकता है, mass media हो सकता है macro system जो social culture है और values है, उनमें macro system आता है chrono system basically chrono system में आपके पूरी throughout life in usual के बीच में जो कुछ होता है उस चीज का impact पड़ता है व्यक्ती पर तो ये थे कुछ, जो important five levels थे, अब हम कुछ questions को discuss करेंगे, ताकि आप इस theory को और बहतर तरीके से समझ पाएं first question कहता है, in which system of Bronfen-Brunner's theory are links between the family and the school important family और school के बीच में जो links हैं वो कहां पर कौन से level पर important है exo system में, chrono system में, meso system में या micro, तो family और school के बीच में जो interaction है वो होता है meso system में मतलब micro system का interaction meso system कहलाएगा, next है question number two, in which bio ecological system would our parents work place be located, जो bio ecological theory है, इसमें पच्चे के जो parents का workplace है, वो कौन से level पर आता है exo system में, chrono system में, micro system में या meso system में, तो यह आएगा exo system में, जो उसको indirectly प्रभावित करता है बच्चा तो workplace पर नहीं जा रहा अपने माबाप के, लेकिन फिर भी वो जो workplace है, उस workplace की tension अगर माबाप घर पर आकर के निकालते हैं by interactions between immediate environments immediate environment की बीच में जो interaction है, उसको क्या कहेंगे, अब यहाँ पर भाशा को समझना जरूरी है, immediate environment की बात कर रहा है, बच्चे और immediate environment की नहीं, तो यह micro system होगा macro होगा, meso होगा, या exo होगा खुद सोचें, या पर तो यह meso system है क्योंकि immediate environment आपस में interact कर रहे हैं, जैसे school और उसका peer group, school और उसके parents तो यह है एक बात, next है question number 4, what is the outermost system in the ecological model, तो ecological model में outermost मतलब 5th level कौन सा है, सबसे बाहरी वाला, meso system chrono system, macro system, या exo system तो chrono system है, जो outermost है next है question number 5, which system influences a child indirectly, indirectly किस एक system का influence पढ़ता है बच्चे पर, प्रभाव पढ़ता है, meso system का, exo system का, micro system का, या chrono system का, तो indirectly जो प्रभाव डालता है, वो है आपका exo system तो यह थे कुछ 5 questions, I hope आपको यह थेरी यह कुछ questions पसंद आए होंगे अगर आपको यह video पसंद आया हो, तो video को like करें आगे share करें और channel को subscribe भी कर लें अगर पहली बार देख रहे हैं तो इसी तरह की जो important theories हैं, teaching related exam से कुछ-कुछ important चीज़े हैं, वो आपको यहाँ पर देखने को मिलती रहेंगी, अगर video पसंद आया हो, like जरूर करें, आपका कोई भी डाउट हो, comment section नो बताएं, कैसा लगा वो सारे विचार जो हैं, उनको भी comment section नो बताएं thank you guys, thanks for watching, this was Imanji signing off, all the very best